21,000 करोड ये वो अमाउंट है जो भारत में दूसरे देशों से अर्ण की है वो भी डिफेंस वेपन्स बेच कर जिसमें ब्रहमोज चैसी सूपर सोनिक क्रूस मिसाइले भी शामिल है और ये तो कुछ भी नहीं एक और बड़ा माइल्स्टोन तब सामने आया जब भारत में पह करेगा दिल्चस बात यह कि सिर्फ राइफल ही नहीं बलकि इस प्राइवेटली कंपनी को कई देशों से गोला बारूत की सप्लाई का भी ठेका मिला है और ये डील करीब 5 करोड अमारी की डॉलर में हुई है लेकिन इस डिफेंस टील ने चीन और पाकिस्तान की टेंशन को बढ़ा दिया है और टेंशन बढ़े भी क्यों ना जो भारत एक टाइम पर हत्यारों का सबसे बड़ा इंपोर्टर था वो आज 85 से जादा देशों को डिफेंस वेपेंस एक्सपोर्ट कर रहा है वहीं ये डिफेंस एक्सपोर्ट पिछले 10 सालों में 31 गुना तक बढ़ ग जहां आज रॉकेट से लेकर हत्यार तक हर चीज मानिफाक्चर हो रही है मेकिन इंडिया थीम पर आज हम भारत देश के अंदर ही ऐसे डेंजरेस वेपेंस को तयार कर रहे हैं जिनके डिमांड दुनिया भर में है इसी वज़ह से भारत डिफेंस सेक्टर में पहले से कहीं स थोटे हत्यारों से लेकर तोपों और मिसाइल तक हर चीज लार्ज क्वांटिटी में प्रड्यूस कर रहा है और एक्सपोर्ट भी हालकि हमारा देश कुछ समय पहले तक इन गैजट्स का सबसे बड़ा इंपोर्टर था लेकिन अब हम इन्हें एक्सपोर्ट करना शुरू क कर रही है वहीं प्राइवेट कंपीज खुद भी फॉरिन कस्टमर्स ढूण रही है यही रीजन है कि भारत के अन्वल डिफेंस प्रॉडक्शन ने 2023-24 में पिछली सारे रिकॉर्ड्स तोड़ती है और यह रिकॉर्ड तोड प्रॉडक्शन करीब 1.27 लाग करोड रुपे ह इस टेटा को देखकर यह कहना गलत नहीं होगा कि मेकिन इंडिया प्रोग्राम नई उचाईयों को छूरा है 9 जुलाई को पब्लिश हुई एक रिपोर्ड के अकॉर्डिंग बेंगलूरू की SSS डिफेंस नाम की एक कमपनी को फॉरेंड कंट्री से करीब 400 करोड रुपे के हत्यारों का ओर्डर मिला है ये ओर्डर 338 लापुआ मागनम कैलिबर वाली स्नाइपर राइफल के लिए दिया गया है जो 500 मीटर और उससे ज़ादा दूरी के टार्गेट को हिट कर सकती है हानकी SSS डिफेंस की इस राइफल को अल्रेडी कई देशों को एक्सपोर्ट किया जा चुक है वहीं कई दूसरे देशों के साथ अभी बाच्ची चल रही है इसी को लेकर इन देशों के रिप्रेजेंटेटेव ग्रूप ने कमपनी के मनिफाक्चरिंग और टेस्टिंग सेंटर का दौरा भी किया यानि इस स्नाइपर राइफल की एक्सपोर्ट की काफी पॉसिबिटी है इसलिए कई दूसरे देश के मनिफाक्चरर भी इस कैलिबर में कई तुरह की राइफले बनाते है लेकिन अच्छी बात यह साब के इतना कॉमपेटिशन होने के बावजूद भी इंडियन स्नाइपर राइफल दुनिया की सबसे सटीक और भरोसे मंद है और सिर्फ राइफल ही नहीं भारत में बनी सभी विपिन्स दुनिया के किसी दूसरे देश में बनी हत्यारों से कम नहीं होती वहीं ये दूसरे देशों के हत्यारों के कंपारिसन में सस्ते और टिकाओ भी होते हैं और यही चीज इन्हें डिमांडिंग बनाती है दिक्कत सिर्फ एक है कि हमारे देश में जितने भी साजो सम्मान बनते हैं उन में से mostly weapons की पूरी technology विदेशी है अब आप सोचेंगे कि ये कैसा make in India हुआ तो बता दूएं कि ये starting zone है अगर दूसरा देश हमें technology support नहीं करेगा तो हम defense export की दुनिया में आके नहीं बढ़ पाएंगे और हमारा ये सपना अधूरा रह जाएगा इसलिए सरकार को सबसे पहले defense research और defense technology पर खर्च करना ही चाहिए जितनी जल्दी हमें सेक्टर पर ध्यान देंगे उतना ही हम defense export में growth कर पाएंगे और अगर growth की बात करें तो जैसे हमने पहले बताया कि 2023-2024 में सरकारी और private company ने मिलकर तेश में 1.27 लाग करोड रुपे से जादा के वितेशी हत्यार produce की है और इनमें से 21,083 करोड रुपे के हत्यार भारत ने बीते एक साल में बेचे हैं यह अजादी के बात से लेकर अब तक का सबसे बड़ा defense export है भारत ने 2022-23 में 15,920 करोड रुपे के हत्यार बेचे थे लेकिन यह एक्सपोर्ट 2023-24 में 32.5% बढ़ गया है P.I.B. के एक रिपोर्ट बताती है पिछले 10 साल में भारत का defense export 31 कुना जादा हो गया है तेजी से बढ़ रहे हैं इन हत्यारों के एक्सपोर्ट में इस टेटा के हिसाब से देखे तो भारत का defense export पिछले सालों में बढ़ा जरूर है लेकिन इसमें कुछ पेंच भी है अक्चली भारत जो लडाकु विमान फ्रांस या दूसरे देशों से खरीटता है उसका दर्वाजा भी भारत में ही बनता है जब ये दर्वाजा विदेश जाता है तो वो एक्सपोर्ट में गिना जाता है जब तक भारत पूरे विमान को बना कर दूसरे देशों को नहीं बेचता तब तक सही माईने में defense export के sector में देश की तरक्की को नहीं माना जा सकता है अभी भारत खुद रूसी टैंक्स और दूसरे देशों के fighter इस्तेमाल कर रहा है सरकार सिर्फ value बताती है जबकि कौन से हत्यार और कितने बेचे हैं उसका breakdown बताना चाहिए हाला कि स्टॉक हॉम International Peace Research Institute के डेटा के मताबिक इतना जरूर पता चलाए कि साल 2000 से 2020 के बीच Myanmar भारत से सबसे जादा हत्यार खरीदने वाला दूशे यानि भारत से सबसे जादा 31% हत्यार Myanmar को एक्सपोर्ट होते हैं वहीं जंक की वज़ह से अब रूस भी भारत में बने गोला बारूत खरीद रहा है 10 मई 2024 को Live Mint ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि बीचे 6-8 मईने में रूस ने भारत से 33,000 करोड रूपे का गोला बारूत और सेक्योरिटी से जुड़े दूसरे समान खरीदे सबसे बड़ी बात है कि भारत को रूस ने ये पेमेंट भारत करंसी रूपे में किया है हालनकि इसका कोई ओफिशल डेटा नहीं है इसके अलावा 19 अप्रेल 2024 को भारत में फिलिपीन्स को ब्रहमोस सूपर सौनिक क्रूस मिसाइल की पहली खेप सौपी थी बदा दें कि फिलिपीन्स आउट चाइना सी में चीन को टकर दे रहा है और ये पहला ऐसा देश है जुसे भारत में ब्रहमोस बेचा है जनवरी 2022 में भारत से फिलिपीन्स ने ब्रहमोस मिसाइल के लिए 375 मिलियन डॉलर यानी 3130 करोड रुपे की एक बील की थी इसके अलावा 2023 में भारत ने ऑस्ट्रेलिया, जापान, इस्राइल और ब्राजील सहीद 34 देशों को बुलिट प्रूफ जैकेट बेचे हैं वही UAE, मिस्र, इंडोनेशिया और थाइलेंड समय 10 देशों ने भारत से 5.56 mm और 155 mm के बीच गोला बारूद खरीदे हैं इसके साथ ही अमारेका, UK और फ्रांस जैसे देशों ने हत्यारों में इस्तमाल होने वाले चोटे-चोटे इलेक्ट्रोनिक सामान खरीदे हैं जबकि मौरीशियस, सेशिल्स और मालदीव को भारत ने Autonomous Fast Inceptor Board यानी Port एक्सपोर्ट की हैं उससे भी बड़ी वात यह है कि भारत के सिर्फ स्नाइपर राइफल, बुलेट प्रूफ जाकेट और जंगी जहास नहीं बलकि तेजस जैसे एरक्राफ्ट की मांग भी दुनिया भर के देशों से हो रही है दिसंबर 2023 में देश की सबसे बड़ी हत्यार बनानी वाली कंपनी हिंदुस्तान Aeronautics Limited यानी HAL के डारेक्टर सीवी अनंत क्रिशनल ने एक इंटर्व्यू में कहा था कि LCA तेजस के लिए तीन देशों अर्जंटीना, फिलिपीन्स और नाइजीरिया की साथ डील को लेकर बात आगे बढ़ गई है, इसके अलावा बोट स्वाना और मिस्रुच जैसे देश ने भी तेजस को लेकर अपनी इच्छा जाहिर की है, उनसे पहले 5 अगस 2022 को संसत में रक्षा राज्य मंत्री अर्जे भट ने पहली बार इस बारे में information disclose की थी, उन्होंने अपने बयान स पूरे सदन को हैरान कर दिया था, अच्छली उनके अकॉर्डिंग सूपर पावर अमारिका ने भी तेजस एरक्राफ्ट को खरीदने में दिल्चस पे दिखाई है, रक्षा राज्य मंत्री भट की माने तो हिंदुस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेड यानि HAL एक इंजन वाल HAL ने दे ही दिया था, आक्चली मलेशिया अठारा ट्रेनर यानि FLIT LCA खरीदना चाहता था, तब मलेशिया के अलावा तेजस LCA में अर्जंटीना, आस्ट्रेलिया, मिस्र, अमारिका, इंडोनेशिया और फिलिपीन्स भी इसमें अपना इंटरस दिखा रहे थे, बड़ी मलेशिया ने इसे खरीदने में दिल्चस पे दिखाई, हाना कि चीन का JF-17 फाइट टेजस से सस्ता है, इसकी कीमत कम होने की बज़े से मलेशिया का ध्यान उस तरफ गया, लेकिन वो टेजस MK-1A वारियंट की खासियतों के आगे फीका है, टेजस कोरिया और चीन के फाइट जेट से कई गुना बहतर, तेज, घातक और मॉडर्ण है, जिसमें एडवांस टेकनोलोजी का यूज हुआ है, इसलिए महंगा होने के बाद भी तेजस ने इन सब को पचार कर मलेशिया की पहली पसंद बनाए, आक्चली इस पसंद के पीछे चार और बड़ी खूबिया है जो तेजस में बाकी फाइटर जेट से अलग है, बता दें कि इस वक्त भारतिय वायू सेना के बेड़े में जो टॉप फाइटर जेट है, उनमें सुखोई SU-30 MKI, राफेल, मिराज, मिक-29 और तेजस का नाम शामिल होता है, लेकिन तेजस अपमी इन खूबियों की वज़ह से बाकी के चारो फाइटर जेट से अलग और खास है, जिसमें पहली खूबी है, इसका इंटेजिनेस होना, आक्चुली इस विमान के 50% कलपुर्जे यानी मशीनरी भारत में ही तयार हुई है, इस लाकु विमान को बनाने वाली कमपनी हिंदूस्तान एरनॉटिक्स इस वज़स से तेजस एक साथ 10 टारगेट्स को ट्रैक कर सकता है, साथ ही ये निशाना साधने में भी कैपेबल है, वहीं इसकी तीसरी खूबी ये है कि बेहत कम जगा, यानी 460 मीटर के रनवे पर भी टेक ओफ ये कर सकता है, और इसका चौथा बेनिफिट ये है कि ये फा चाकतवर विमानों को पीछे छोड़ दिया है, इसलिए तेजस विदेशों में भी इतना पसंद किया जा रहा है, इसी तरह बिंडियन स्नाइपर राइफल भी फेमस हो रही है, लेकिन क्यों? इसे समझने के लिए हमें इसकी क्वालिटी पर बात करनी पड़ेगी, वहीं य जानना भी जरूरी है कि इसके नाम में लापुआ क्यों लगा है? तो बता दें कि स्नाइपर राइफल एक खास रगातियार है, जिसका यूस लंबी दूरी के टार्गेट को आकुरिट निशाना लगाने के लिए किया जाता है. दुनिया की पहली स्नाइपर राइफल विट उसमें 333 कैलिबर का लापुआ मागनम कार्टूस यानि गोली का इस्तमाल होता है. ये खास रह कि कार्टूस है जिसे 1980 के दशक में फिनलैंड के लापुआ शहर में तयार किया गया था और यही वज़ाए कि इस राइफल में इस्तमाल होने वाले कार्टूस के नाम के साथ लापुआ चोड़ा गया है. भारत ने स्नाइपर राइफलों का एक्सपोर्ट शुरू कर दिया है लेकिन इंडियन आर्मी खुद कई सालों से अपने लिए ऐसी राइफल ढून रही है. यानि उनके हाथ अभी तक ये राइफल नहीं लगी. बदाने 2019 में आर्मी की नॉर् लगाए जा रही है. ये तना बड़ा और जरूरी ओर्डर है. बावजुद इसके इन राइफलों की टेस्टिंग अभी तक शुरू नहीं हुई है. आक्चली रूस योक्रेन युद ने कई देशों की सप्लाइचेन को अफेक्ट किया है. और भारत इस खाली जगा को बरने की कोशिश कर रहा है. लेकिन डिफेन्स सेक्टर में बतलाव की ये कहानी एक दिन का तयारी का रिसल्ट नहीं है. सरकार ने दोजार पच्चीस तक 14,000 करोड रुपे के डिफेन्स प्रोड़क्शन का टार्गेट रखा है. जबकि अगले पांच सालों में 35,000 करोड के एक्स पड़ता था. लेकिन फिर भारत ने 70% से जादा हार्टवेर बंद करना शुरू कर दिये और यहीं हमारे लिए टर्निंग पॉइंट साबित हुआ. आपको क्या लगता है भारत की इस तरक्की का राज क्या है? भारत का आगे आने वाला फ्यूचर क्या होगा? कॉमेंट जर क्या हुले.